कि आप लोग उने देखा होगा लोग टाउं की टाइम पिसांत भूसन का नाम काफी सुना होगा उन पर भी आउमानना का केस चलाया गया था और आप सभी ने देखा था कि किस तरह से सुप्रियूम कोट एक तरह से अपने ही विच्छाए जाल में पस चुका था आप समझेगे कि वही था कि कहा या रहा था कि चोर हैं हम तो आप माफी मांग लेजीए मैं छोड़ देता हूं लिकिन आपने देखा था कि पिसांत भूसन साब ने माफी नहीं मागी थी उन्हेंने का था जो भी सजा हो मैं उसके लिए बोगतने के लिए तयार हूं बाद मैं नॉर्मल बैक्ति हैं, आप गरीब हैं, आप पिछड़े हुए हैं, तो आपको किस तरह से न्याय मिलता है, दुनिया जानती है, मैं इसलिए नहीं बोलाओं कि आप डारेक्ट कॉपी में चापाईए, हकीगत बता रहा हूँ, अभी आपने देखा अरणोगो स्वामी, किस तर आप समझे कि इसतने जल्दी कोई नेरह ना आता, तो इसी में कुछ कुनाल कामरा हैं, आपने देखा होगा कि हासकलाकार हैं, कॉमेडियन हैं, उन्होंने कुछ ट्वीट किये हुए हैं, तो उन पर भी आउमानना की केस की बात की जा रही है, तो उस पर विस्ताय से बात कर लिते हैं, क्या है आकि नियायकाव मानना, इससे जोड़े और भी कुछ मात्मूर तत हैं, उन्हें भी अब लोग बात कर लिते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि इस तरह के जो भी टॉपिक रहते हैं, उनसे आपके कुश्चन्स हमेशा बनेंगी और बनते रहे हैं, ठीक है हाली में सुप्रिंग कोर्ट और नियायदीसों के बारे में हास कलाकार कुर्णाल कामरा द्वारन किये गए ट्वीट हितु सुप्रिंग कोर्ट ने नोटिस जारी किया हुए, वर्स 2018 में आतमत्या के लिए उकसानी की मामले में आरूपी पत्तिकार अर्णो गोस्वामी की अग्यम जवानत याश्का बंबई उचनेले ने खारिच कर दी थी, आप समझे कि मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि ठीक है अगर आप आरूपी, मतलब आप एक तरह से अनड़ो गोस्वामी के भक्त हैं या उनके एक तरह से पक्षकार हैं तो आप पक्षकार बने रहे हैं, ले आपकी जो भी गरीवी की बात है, या आप समझ सकते हैं कि लोकडाउन में किस तरह से लोग मतलब तराश्दी जहली है, उस मुद्दे को उठाया जाना, आप समझे कि आपने देखा है लोकडाउन में पूरे लोकडाउन भर एक केस उठाया आपने और पूरा चलाते रहे, लाश्क में उसका निसकस क्या निकला, जीरो, वही हाल है कि आप दीवाल पर पेसा लगा रहे हैं, और लगाय जा रहे हैं, लगाय जा रहे हैं, सुवए से उठ जाते हैं और दिन बार आप उसी पर ढखे ले हैं, वो पीछे से थोड़ी ढखे लेगी, तो आपने यही किया आप समय रहे हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप भक्त बने रही है, मैं इसलिए बिल्कुल नहीं बो रहा हूँ, भक्ती छोड़ती रहे हैं, कम से कम अपने वावाब की वक्ती किया करेगा, और अपने रोजगार जो आपको दे रहा है, स्वास्ति बे उस थाएं जो आपको दे रहा है, सिख्छा जो आपको दे रहा है, वही आपके लिए मुझे लगता है भगवाने। देखा होगा अपने की खिसानों के या तो आतंगबादी कह दिया जाता है, या खालिस्तानी कह दिया जा रहा है, या पाकिस्तानी कह दिया जा रहा है, चाइना, अमेरिका, बाकी देशों से जुड़े हुए हैं, इस तरह बदराम करने की कोस्ति की जा रही है, टुकड़े हैं अपने लिए कुछ भी करते हैं अभी MP में कुछ समय पहले आपने देखा था आप लोगों में से कई बच्चों ने फ्रोटेस्ट की मतलब आंदोलन किया एक तरह से विकैंसी नहीं आ रहे थी तो उस पर डंडे वर्साए गया उन लोगों पर उने एक तरह से बदराम करने की कौसिस की गई है लड़कियों के साथ किस तरह से मारपीट लीजिए आप समझ सकते हैं तो आज की समय में इसलिए आप देख रहे हैं कि आपने देखा हुआ सुदंता सुचकांग को फिर चाहें लोगतंत की बात हो इसमें हमारी इस्तिति में काम नहीं करते हैं इसलिए वो रेंकिंग अच्छी देती हैं उसमें आपको हकीगत मालू चल जाएगी लेकिन यह भी आप लोग जानते हैं कि अधिकतर लोग इसे रेंकिंग के बारे में कुछ जानते ही नहीं है जब सुप्रीम कोट में उक्तमामलों की सुनवाई चल रही थी तो 11 नवंबर को अर्णो गोस्वामी को सुप्रीम कोट द्वारें जमारत दिये जाने की बात कुनाल कामरा ने कहीं ट्विट किये हैं और कुनाल कामरा के ट्वीट के खिलाब सुप्रीम कोट में कई याँज़काहें कош़ा है आजकाह मूं आरोख Rke glamorous कि आपमान जनक है और हुए Antonis अदालत की प्रिंभ का रहे हैं आप समझेगे, मैं किसी का बक्ष नहीं कर रहा हूँ, आजकल लोग भी बड़े अजीव हैं, इस पर कई याजका हैं दायर की गई, आप समझ रहे हैं, कई की गई, कई सब्दाप का जुड़ा हुगा है, अभी किसी गरीब के साथ अगर उसे अधिकार नहीं मिले हूँ हैं, तो हाँ आप लोग कभी नहीं करेंगे, समझे रहें, याजकाओं ने आरोप लगाया है कि याजका करताओं ने कि कामरा के ट्वीट इतने खराब भावना के लिए हुए थे, कि साधरन ब्यक्ती भी समझ सकता है कि विसी सदालत के लिए अबमान जनक हैं, और भारती नागर सुप्रीम कोट ने कुणाल कामरा के अदालत कि आउनना या नियाएक आउमानना के संदर में हाली में नोटिस जारी किया हुए है, सुप्रीम कोट इस नोटिस को इतना च्छे सप्ताय की भी तर जवाब देना है, हालाकि सुप्रीम कोट के जश्टिट असोग भूसन, जश विस्तार से बात करते हैं, और जो भी आपके, आप लोग NCEIT पढ़ लिजे कर आप सिविल सर्विस की तैयारी करना है, या श्टेट PCS की, क्योंकि आपके लिए बहुत ही मत्मूर भूस हैं, अब बात करते हैं हम लोग अदालत की आउमानना या पिर नियाएक आउमानना की अओ धारना कई सदीयों पुरानी हैं, इंगलेंड में या एक सामान कानूनी सिद्धान थे, जो राजा की नियाएक सथी की रक्षा करने का प्रयास करता है, शुरू में स्वयम राजा द्वारा वबाद में नियाएदीसों के एक पैनल द्वारा राजा की नाम पर दे रहे हैं, उस पर आपको सहमत होना है, और आपने ये मान के रख लिया है कि पिताजी कभी नेड़े गलत नहीं दे सकते हैं, या कोई भी बैत्ती गलत नहीं दे सकता है, माल लिए कल इस तरह काम वानना कि कोई विवस्था करती जाए, कि आपके पिधार मंतिरी सहाब आपको, तब क्या हुआ? तो यही सुप्रीम कोट के बारे में कहा गया है, या फिर आप सोचेंगे इंगलेंड के राजा के बारे में कहा गया है, या राजा की द्वारा जो नियुक्त किये जाते हैं, उनके बारे में भी यहीं कहा गया, कि ये लोग गलत फैसला नहीं ले स कई नया दीज्स क्या होते हैं, रिटाइड होते हैं, उसके बाद या तो राजसवा की सीट दे दी जाती है, या तो राजनीती में सक्रिये हो जाते हैं, यह भी प्रॉब्लम देखी जा लीए, आप समझे, आप जश्टिस हैं, मगलब आप कई नया दीज्स हैं, और आपको इ नेड़े दे दे इस तरह कि कई नयादीस आपको देखने को मिल भी जाएंगी ठीक है तो इस से भी आप समझेंगे कि हमारी जो न्याले है इस पर बुरा एक तरह से इसर पड़ता है न्याले सब्द अपने आप में गलत नहीं है वही है कि पिधान मंतरी की कुरसी जो पी एम पिर से ये गलत नहीं है लेकिन उस कुरसी पर कौन बैठ रहा है और वो अपने कर्तबों के किस तरह से अपना कर्तब ने भाए वो मायने रखता है वही कहते हैं कि बैक्ती गलत नहीं है उसके अंदर जो इंसानियत है जो माना होता है वो गलत होती है तो सुप्रेम कोट का तो एक तरह से या फिर हाई कोट हो या कोई भी नयाले हो उसका तो यही एक तरह से कर्तब है कि अपना एक तरह से सही पक्छ ले और सही पक्छ रखे उसी के हिसाब से वो फैसला देंगे वहां ना तो गरीब की जगए है और नहीं अमीर की कोई सब के साथ एक बेदभाव नहीं किया जाना चाहिए, सबके साथ एक समान जो भी है, वो करना चाहिए लेकिन हमारे देश में बड़ी लंबी पिक्रिया होती है ऐसा कहा जाता है कि एक महला को दुसकरम हुए 6 साल मर जाती है 6 साल बिच जाते हैं, तब उसका फैसला आता है कहा जाता है कि 25 साल जेल काटने के बाद उस वैक्ती से किसी वैक्ती से कह दिया जाता है कि तुम ने दोस हो तुमने कोई दोस नहीं है आपने कोई गलत काम नहीं किया है आप समझे हो 25 साल तक वो जेल में बंद रहता है ऐसे कई कैदी आपको देखने को मिल जाएंगे तब हमारी आप सुची न्याले पर एक तरह से आपकी पिश्ण चिन खड़े हो जाते हैं लॉकडाउन की टाइम आपने देखा है किस तरह से तरास्दी जिली जद्दाने और आप सुची कि इन्हीं मुद्दों को पिसांद गुश्ण के द्वारा कुछ मुद्दों को उठाए गया था मैं कहता हूं कि अगर अगो स्वामी की एक तरह से सुनवाई हो सकती है तो किसी गरीब की क्यों नहीं हो सकती है या और भी दुनिया के कोई मामले पड़े हुए है तो उनकी क्यों नहीं हो सकती है यह भी आपको दियान देना होगा और एक बात हमेशा याद रखिये आप लोग आप लोगोंने कई बार देखा होगा कि कई बार आपकी सौनिया गांधी भी आर्टिकल लिख देती हैं कई बार आपने देखा होगा कि कॉंग्रेस के लीडर भी आर्टिकल लिखते हैं कई बार आपके बीजेपी के लीडर भी लिखते हैं आर्टिकल तो आप समझी उसमें भी कुछ आपके लिए पॉइंट होते हैं ऐसा नहीं कि आपके कोई कुछन सा रहा है तो आपको सौनिया गांधी की पूरा कॉपी करके आइटिकल का और लिखते हों आप लोगों को भी इसका रास्ता चुनना है समझ रहे हैं? हकीगत कुछ भी हो लेकिन हकीगत आपको दूर-दूर तक उसमें बया नहीं करके ना है परना आप फस जाएंगे आप सभी जानते हैं कि किस तरह से क्या होता है दुनिया किस तरह से चल रही है, हमारा देश किस तरह से चल रहा है लेकिन जब आप अगर लिखित परिच्छा में अंसर लिख रहे हैं तो आपको बड़ा बैलेंस बनाना है माल लेजे कि आरक्षन पर कर, रिजर्वेशन पर कल कुश्चन्स आ जाता है लिखने के लिए या आप से कहीं इंटर्विव में भी कुश्चन्स पूछ लेता है तो तब आप क्या करेंगे ऐसा तो नहीं करेंगे कि पूरे आप एक तरह से निगेटिब पॉइंट एक तरह से आप समझेए निगेटिब पॉइंट आप लिख दें उसमें आप लोगों को वहाँ भी बैलेंस बनाना है वहाँ भी आपको कुछ पॉजिटिब पॉइंट कुछ निगेटिब पॉइंट सामिल करना है और लाश्क में अपना निगेटिब पॉइंट सामिल करना है कि इस छेत में अच्छी बात है रिष्छेत में गलत बात है और लाश्क में अपना अपनी तरफ से जो बात हैं वो उसका निस्करस लिए दीजिए बस हो गया अब एक तरह से आप कहें कि एक तरह से पूरी तरह से नकार दें आप लोग तो मुझे लगता है ये तो गलत है आप से अगर पिदान मंतरी के मान लीजेगी दो-तीन काम पूछने के लिए कभी कहीं भी इंटर्विवीउ में या कहीं कोई पूछ लेता है तो आप तो कहते हैं कि वो कई लोगों को आप संते हैं एक पिदान मंतरी ने कुछ नहीं किया लेकिन आपको देखने को मिल जाएगा उजला ये उजना, स्वक्ष भारत अभियान जन्धन खाता ये उजना ये कितने अच्छे काम हैं तो इन्हें गिनात हो सकते हैं आप लोग समय रहें भारत में अगर बात करें अदालत की आउमानना भारत में अउमानना की कानून सुतनता पूर्फ से ही बित्मान है सुरुवाती उचने अलेयों के अलावा कुछ रियासतों की अदलतों में भी ऐसे कानत हो जब समय धान को अपनाये गया है 1950 की बात कर रहा हूं आप सभी लोगों को मालू होना चाहिए कि 26 नवंबर 1999 को कुछ प्रावधानों के साथ समीधान लागू हो चुका था लेकिन 26 जनवरी 1950 को पूरी तरह से आपका समीधान लागू हो है उसमें पिदत्य वाक एवं अभिव्यक्ति की सुतनता की युक्ती युक्त निर्वंधन के रूम में नयाएक अउमाना को इस्थापित किया गया है यह बात की जा रही यह आटीकल 19 के दैत ठीक है भारत की समीधान में कई अनश्यद में नयाएक अउमाना से समधित पित्यक्ष्याफिर विवक्षित रूम से पिरावधान भी किये गए है नियायक अवमान्ना अधिनियां 1971 अवमान्ना पर धन्रित करने के अधिकार को बैधानिक आधार पिदान किया गया है बात कर लेते हैं नियायक अवमान्ना अधिनियां 1971 क्या है इससे भी आपका डारेक्ट कुर्शन सबन सकता है और ये कापी चर्चा में है अर्टिकल इसलिए और महत्पूर हो जाता है इस कानून के मताबिक नयाले के अवमानना कारत किसी नयाले की करीमा उसके अधिकारों के पिती अनाधर पिदरसीत करना है Contempt of Courts Act 1991 को पहली बार साल 2006 में संसोधित किया गया इस संसोधन में दो बिंदू जोड दिये गए ताकि इसके खिलाब आउमानना का मामला चलाया जा रहा हो तो सच्चाई और नियत भी द्यान में रखा जाए अगर आप समझे कौनाल कामरा ने अगर इस तरह की कोई टिपड़ी की है तो कानूनी कारवाई होनी चाहिए लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि सरकार की दवाव में या किसी एक वेक्ती की दवाव में आकर गलत धंग से कारवाई हो ये भी गलत बात है पिसांद भूसन ने यहीं कहा था आप लोग ने कि अग मैं सलाय दे रहा हूँ मैं सुप्रीम कोट पर कोई उंगली नहीं उठा रहा हूँ या सुप्रीम कोट की नियादीसों पर मैं कोई उंगली नहीं उठा रहा हूँ उन्हें एक तरह से मैं जगा रहा हूँ कि मतलब वो गलत दिसा में जा रहा है गलत दिसा में काम करें अगर आप सोची कि अगर पिताजी भी कभी गलत दिसा में बोलते हैं कुछ गलत नेड़े लेते हैं तब आपके पास इतना तो अधिकार होना चाहिए कि बोलना चाहिए कि ये एक गलत काम गलत है ऐसा नहीं होना चाहिए अब आप सोची, पूरी तरह से रोग लगा दी जाए एक तरह से, धर से निकालने की विवस्ता हो जाए, तब तो मुझे लगता है कि गलत हो जाएगा, और इस कानून में दो तरह के माम ले आते हैं, एक तो सबसे बड़ी फौददारी, और फ़र दूसरा देखेंगे आप ग पर आज आती हैं, जिसमें सकैनलिजिंग दि कोट वाली बात आती है, इसकैनलिजिंग दि कोट का मतलब आम लोगों की बीच कोट की छबी खराब करना है, और इनमे एक यही कहा जा रहा है, आप समझे की मतलब आम लोगों का भरोसा है सुप्रेयन कोट पर, तो यख तरह से उसे बदनाब करने की कॉसिस की जाती है अब बात करते हैं हम लोग नियालाई की आउमाना के लिए समिधाने विवस्था क्या कीगी है सबसे पहले बात करते हैं अनुचेद 139 की समिधान का अनुचेद 139 सर्वोच न्यालाई को अबलेक न्यालाई के रूम में वडित करता है साती यह अनुचिद सर्वोच न्यालाई को अपनी अवमाना के लिए दंडित करने की सकती पिदान करता है याद रखी एक तरह से आप अबलेक कहने का मतलब है कि न्यालाई जो भी करता है उसकी राय पर कई लोग चलते भी हैं आप समझे हैं कई नियालाय भी उसकी बात मानते हैं अनुछे 142 की बात करें तो समीधान के अनुछे 142 की उपकंड में सर्वोच नियालाय को यह सकती पितान कीगी किसी भी ब्यक्ति को स्वयम की आउमाना के लिए दंडित और उस आउमान के लिए जाज कर सकता है लेकिन सर्वोच नियालाय की यह सकती संसत द्वारा बराएगे किसी कानुन के परावदान की अधीन होगी अनुछे 215 की अगर बात करें हम लोग है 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 एक तो आपने गेट के सामने कडगे हो जाए तो आपके अपने के सामने हो जाए आपके अधिकारों पर फितीवंद लगाए Calling जाएगगा अटीब लगाए है किया जाएगा एक बड़ा अच्छा मतलब मैं देख रहा था इंटर्विव गहीं आर्टीकल पड़ रहा था उसमें कहा गया कि माल लिए ऐसा दिन ना देखने मिले भारत को लेकिन फिर भी माल लिए कि हमारे जो भी पिदानमंत्री मैं अभी की बात नहीं कर रहा हूं कभी की हमारा सुप्रीम कोट पिदानमंत्री की पूरी बात मानने लगे पिदानमंत्री किसे चाय पर मिलें और वो एक पेज दें उसमें लिख दें कि इस पर कल आपको यह सुनवाई करनी है और इस पक्च में नेड़े दिन आए ऐसा अगर दिन आ जाए तो आप समझ सकते हैं कि क या उस समय भी हमें नहीं बोलना चाहिए सुप्रीम कोट के बारे में कुछ भी या सुप्रीम कोट के नियाजीस के बारे में उस समय भी हमें कुछ नहीं बोलना चाहिए आपको सूच के देख सकते हैं कि अगर इहसा देन देखने को मिल जाए तब तो मुझे लगता है कि लोगतंत खतम है हमारे देश में और कहीं न कहीं कमी दिखाई दे रही है तभी आप देखिए कि इतने इंडेक्स आ रहे हैं इतने सूचकांक आ रहे हैं उसमें आपको कहीं न कहीं आपको गिरती हुई आपकी इस्तिती दिखाई दे रही है अगर सब कुछ अच्छा है तो आपके इंडेक्स में आपकी इस्तिती तो अच्छी होनी चाहिए उपर होनी चाहिए ठीक न्यालयम को आव मारना की सकती का उच्छित की बात करें तो कानून के सासन उचित ही खत्रे में आ सकता है इसलिए नियालाय को सुतन प्रक्यति को बनाए रखने के लिए नियालाय के पास आवमाना की सक्ति होना आवस्रक हो जाता है और एक तरह से आवमाना की अच्छी सक्ति मिली हुई है नियालाय को एक तरह से आप कहिए पिताज आपके पास इतनी सक्ती तो होने चाहिए कि आपको 20-22 साल बढ़ा करें पाल पोस्की, हल तरह से आपको इस्तेवा करें कोई धरम साला तो खुली नहीं हुई थी कि वहाँ धरम साला में आप थे और निकल के अपने मन मानी करने लगें कुछ भी करें तब तो मुझे लगता ही कि आपके पिताजी के पास सही जो भी है सक्ती सही है इसी तरह न्यालायका भी है न्यालायक के पास अवमानना की सक्ती होनी चाहिए कि हल नेड़े दे रहा अच्छी नेड़े दे रहा अच्छी मतलब एक तरह से निस्पक्च फिर भी लोग माने ना फिर भी लोग उस पर उंगली उठाने लग जाए समझ रहे हैं मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि सबको सभी विवर्स्ताय ठीक है बस निस्वक्च रूप से काम करें आपका जो कर्तब में वो काम करें लेकिन अधिकतर मामले में आपको देखने को मिलीगा कर्तब कहां निवाते लोग कर्तब बसे उनका दूर दूर तक कोई मतलब ही नहीं होता है आजकल आप देख रहे होंगे आपकी बड़े अच्छी संबंद बंगते रहते हैं संबंद का मतलब है कि एक दोस्ती जो भी आक के इस्तिती है ठीक है? जो भी मतलब जिस तरह से भी दोस्ती है और भी दोस्ते बने रहते हैं उसमें माली जी आप सामने वाले पर 100% भरोसा कर रहे हैं आख बंद करके भरोसा कर रहे हैं तो आग का भी तो कर्तब बनता है, कि उसके भरोसे को बनाये रखें, ऐसा नहीं कि वो आग बंद करके भरोसा कर रहा है, अंधा होगा, और आप सही में उसे यकीन दिला दें कि हां, तुम अंधे हो, तब तो यह तुम हरा गलत है न, इस तरह से तुम ही गलत कर रहे हो, तो यही देखा जारा है, यह तरह से जुड़ा होगा, इसलिए नियालायों की सुतंत प्रक्रक्रति को बनाये रखने के लिए, नियालाय के पास आउमानना की सक्ति होना आवस्लक हो जाता है, अवमानना के लिए सजा के प्रावधान की बात करें सरवुच नियालय उच नियालयों के पास अपनी अवमानना के लिए दंडित करने का भी अधिकार है पहले की अवमानना अधिनियम 1971 की धारा 12 में नयालाय की आउमानना के लिए 6 महाईने की साधारान कारवास या फिर 2000 रुपे तक का जुर्बाना या दंड का प्राउधन था, इसके इलावा उच नयालाय की आउमान अधिनियम 1971 K graphics 9-10 के तहर, अधीनस्त नयाले की आउमाना के लिए भी दंडेत करने का अधिकार पिजान किया गया है और सरवुच नयाले ने 1991 में नयाले की आउमाना पर एक नेड़ाय में कहा था कि सरवच नयले के पास नात के बल स्वयम की अवमाना के लिए बलकि उच नयले, अधी नस्ट नयले और अन नयादी करन की अवमाना के मामले में भी दंडित करने की सकती है यानि कि आप समझ सकते हैं सरवच नयले उपर सबसे है तो उसके पास तो सकती हो नहीं भी चाहिए आप समझे अगर घर में आप किसी से लड़ते हैं और या तो घर में कोई भी छोटा भाई है बड़ा भाई है तो पिताजी के पास सकती है कि वो आपको दंडित करें फिर चाहे आप किसी से भी लड़े हों किसी के से भी कुछ गलसा देवोले हम, तो यही सुप्रेम कोट है, ठीक है? आउमाना से जुड़े मुद्दों की बात करें तो भारत में सुप्रीम कूर्ट का नियाय चित बहुत बिश्तित है साथ ही आउमाना की परिभासा भी बहुत ब्यापक है इसलिए निया अधीसों और नियाय पालीका की आचन को की बैद आलोचना को रोपने के लिवी नियालाई की निंदा करने जैसे सब्दों की बहुत ही सितिल व्याक्या की जाती है और एक बात और हम इसा याद रखिए नियालाई पर सभी को भरोसा है आप समझे जिस दिन नियालाई अगर अपने करतब से हट गया उस दन देश भी खत्रे में पढ़ जाएगा समझ रहे हैं आज हमें भरोसा पिधान मंत्री पर हो अपने विधायक साब पर हो अपने मंत्री साब पर हो ना हो लेकिन हमें अपने सुप्रीम कोट या जो भी हमारे कोट है उस पर भरोसा है और हमें एक तरह से किस पर भरोसा है अपने समिधान पर भरोसा है अगी अभी आ नियालय में देख लेते हैं, जो फैसला करेगा मानने मुझे, तो कम से कम आपको भरोसा तो है कि नियालय आपकी पक्ष में देगा और नियाय करेगा आपके साथ, और जब आपको मालू चल जाए कि कुछ नहीं होना है नियालय में, आप कितने भी सिर्फ पर लीजे, आपके खिलाब ही आपने कुछ गलत नहीं किया, फिर भी आपको दोसी माने जाएगी, तब आपके क्या वरोसा रहेगा, आप मुझे लगता है कि आप जाएंगे ही नहीं नयाले, आप कहेंगे रहने देजे घर में चुपके बैठे रहेंगे, अभी भी तो हमारे देश में आधिक त होता रहता है, जुलम होता रहता है, लेकिन फिर भी वो लोग नहीं जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि हमारी F.I.R का कोई मतलब नहीं रहता है, अभी वहां से उपर से फौन आएगा, और उन्हें छोड़ती आ जाएगा, हम घर में बैठ जाएगे, और फिर भी हमें व रोका जाना चाहिए, जैसा कि मैंने कहा है आप लोगों से, कि भगवान ना करें, लेकिन फिर भी अगर इस तरह की विवस्ता हो जाती है, कि पिधान जो भी सरकार अभी बख्च मतलब है, केंद में बैठी हुई है, उसके साथ सुप्रीम कूट मिल जाए, और सभी नेड़ जैसा ना देखने को मिलेते हैं मैं, लेकिन फिर भी बता रहा हूं, पिती वन्नों पर भी यह थोचे ती उक्ति उक्तिता बनाय रखनी चाहिए, आलोचना की पिती नेड़े की यह अत्ती सक्रीता अभी व्यक्ति की आजादी के से अधिकार पर नकारात्मक प्रभाव डाल की जानी वाली कारवाई, प्रेश की तुदंता के साथ सा नेड़े की पैद आलोचना पर नकारात्मक प्रभाव डालती है, इस पर विचार करते हुए भारत में आउमाना की चित अधिकार में सुधार किया जाने किया ब सकता है, और अन्ने देसों में भी नेड़े की आउम प्रभावाना के चित अधिकार वो कम किया गया और इसे समाप्त कर दिया गया, आप समझें कि इसे बिल्कु समाप्ती भी कर दिया गया, वही हाल है कि हांती रास्ते से गुजर आये, कुद्ते ह्यार भौक रहे हैं, आप समझ रहे हैं, आपको क्या मतलब है, अब दुनिया आप से चिला रही है कि आप कभी सखल नहीं हो सकती है अगर आपकी मेहनत है तुम आपकी वो कामाई ही उसमें कौन रोक देगा आप लोग को तो यह भी देख सकते हैं आप लोग वो कहते हैं ना कि सब धमेशा विजय होता है अगर आप सत्टि के राश्ते पर चल रहें तो कोई आपको सक्षेज होने से नहीं रोक सकता है अगर सुप्रिम कोठ सही है तो कुटे क्या भॉख रहे हैं दो-चाल लोग क्या कह रहे हैं इससे कोई मतलब थोड़ी रहता है अगर आप गलत हैं वह आप पर उंगली उठा रहा है कोई तब आपको दर्थ भी होगा तो यही कहा जा रहा है कहने का मतलब कि सोचल मीडिया का जमाना है कोई कुछ भी लिख सकता है आज कल आप फिस्बुक पर देखते हैं कितने कितने मतलब बद्धी कमेंट किया जाते हैं या बद्धी टिपड़िया के सेयर कर देते हैं लोग आप समझे रहे हैं? ट्वीटर पर देख सकते हैं आप लोग अगर सब पर सुप्रीम कूट इस तरे की आवमाना की काम करने लगे तो मुझे लगता है कर जिल भरने की नौ्मत आ जाएगी और सभी दुनिया की सभी मामले छोड़ कर आपको सुप्रीम कूट इन्ही कामों में लग जाएगी तो कहा जा रहा है कि इन्हें मुझे लगता है कि इन्हें अवाइड मतलब एक तरह से दूर फेक देना चाहिए बेटन में इसे 2013 में समाप्त कर दिया गया था और कनाड़ा में न्याय पिसासन की वह बास्वित तत्काल और परियाप्त खत्रे की आधर पर भी आउमाना की कारवाही की जाती है अमेरिका में नियालेयों द्वारा नियादीसों या कानूनी मामलों में टिपडियों के लिए आउमाना कौप्यों ही नहीं किया जाता है और याद रखिए इस तरह का अगर कुछ होता है तो मुझे लगता है कि अच्छा परावदान है लेकिन उसका दुरुप्यों नहीं होना चाहिए क्योंकि हाल की मामलों में बहुत दुरुप्यों देखा गया तो यही कहानी है आपकी अवमाना की इसके बारे में जो भी पॉइंट है बड़े अच्छे से याद रखिए वह आपको निस्पक्ष रूप से ध्यान देना है हम लोगों ने तो बड़े बिस्ताल से बात कर लि है बिवेंट पक्षों को देखा है लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूं कि यही आपको टीप के नहीं लिखाना है मैंने जो बूला हुआ ही ना लिख देना वरना काम कतम हो जाएगा चलिए मिलते हैं आपको पढ़ते रही है ठीक है